परवल की खेती में उकठा रोग भी बड़ा ही भयानक रूप लेता है। जब जिस खेत में एक बार उकठा रोग का प्रभाव होना शुरू होता है तो ऐसा फसल पूरा का फसल फसल बर्बाद होता है। उकठा रोग में बिल्ट जिसे कहते हैं, इसमें ज़्यादातर फफूंद जनित इसमें उकठा आता है। इसके लिए अंतर प्रवाही फफूंदनाशी का हम मिट्टी में सॉइल ड्रेंचिंग जिसको कहते हैं, उस तरह से देते हैं। और जैसे कार्बेंडाजिम दवा है, इसका आप दो ग्राम प्रति लीटर पानी में घोलकर प्रत्येक पौधे में थोड़ा थोड़ा मात्रा में दस से पंद्रह एम एल घोल हर जड़ में आप यदि डालते हैं, ये पंद्रह दिन के अंतराल पे दो से तीन बार डालने से प्रभावी नियंत्रण होता है। इसके अलावा और भी दवाइयाँ हैं, जैसे कैप्टान और हेक्साकोनाजोल का भी कम्बिनेशन की दवाइयाँ बाज़ार में मिक्स मिल रही हैं। आप उसका भी ड्रेंचिंग कर सकते हैं, सॉइल ड्रेंचिंग कर सकते हैं। मिट्टियों में आप उसी तरह से एक ग्राम प्रति लीटर पानी में घोल बना करके मिट्टी में डालने से जड़ के पास ये नियंत्रित हो जाता है। दूसरा चूर्णिलास्ता जिसे पाउडरी मिल्ड्यू और मृदु रोमिलास्ता जो डाउनी मिल्ड्यू नाम से किसान भाई जानते हैं, ऐसी समस्या ये भी बड़ा ही भयानक समस्या आती है। खास करके अप्रैल मार्च, अप्रैल मई के महीने में चूर्णिलास्ता बीमारी का प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है। चूर्णिलास्ता बीमारी के नियंत्रण के लिए हम सल्फ़र बेस्ड कोई भी दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे सल्फेक्स या ट्राइडेमॉर्फ दवा आती है, कैलेक्सिन बाज़ार में मिलता है। इसके अलावा जो भी सल्फ़र बेस्ड दवाइयाँ हैं, सल्फेक्स वगैरह जैसे हैं, इनका आप या सल्फ़र एलिमेंटल फॉर्म में भी डस्ट फॉर्म में 80 परसेंट डब्ल्यू पी का आता है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके इस्तेमाल के लिए दो ग्राम, दो से ढाई ग्राम दवा प्रति लीटर पानी में घोलकर आप इसका छिड़काव करके नियंत्रित कर सकते हैं। और इसे कम से कम दो से तीन छिड़काव दस दिन के अंतराल पे करना होता है, ताकि आपका फसल लंबे समय तक सुरक्षित रह सके। इसके अलावा इसमें मृदु रोमिलास्ता का भी समस्या आता है, जिसे डाउनी मिल्ड्यू किसान भाई जानते हैं। तो इनके नियंत्रण के लिए मैंकोजेब दवाई ढाई ग्राम प्रति लीटर पानी में आप घोल करके इसका छिड़काव करें। एक सप्ताह के अंतराल पे दो से तीन छिड़काव करें, निश्चित रूप से ये फसल आपका सुरक्षित हो जाएगा।